आज हम सीखने वाले हैं कि English में सवाल कैसे पूछे जाते हैं। दोस्तों, बाकी टॉपिक्स का तो मेरे को पता नहीं, लेकिन आज अगर ये टॉपिक आपने पूरे ध्यान से समझ लिया ना तो आपके नंबर तो बन जाएंगे बड़े पक्के वाले। जिसके साथ भी आप English में बात करना शुरू करोगे, अगर आपको सवाल करना आता है तो आधी जंग आपने जीत ली समझो। तो आज है हमारा spoken English course का सत्रहवां दिन, यानी कि डे नंबर सत्रह, वो भी फ्री PDF के साथ, जो कहां मिलेंगी? मेरे Telegram Channel पर, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया गया है, या आप जाके सर्च कर सकते हो कि English Lovers ऑफिशियल। एक लाख बासठ हजार से ज्यादा आप जैसे भाई बहन जुड़े हुए हैं, आप भी जुड़ जाओ। और जितनी भी मेरी यूट्यूब पे वीडियोस होती हैं सभी की PDF फ्री ऑफ कॉस्ट आपको वहां मिल जाएंगी, ताकि आप लोग वीडियो को देखकर प्रैक्टिस कर सको और अपनी English को नेक्स्ट लेवल पर लेके जा सको। और भाई ये जो कोर्स है ना पूरे तीस दिन का, ये भी अगर आप एक साथ देखना चाहते हो तो पूरी प्लेलिस्ट का लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपकी सहूलियत के लिए दे दिया है। तो शुरू करें कि English में सवाल कैसे पूछे जाते हैं। तो जब आप English में किसी से सवाल पूछते हैं तो आपको डब्ल्यू एच वर्ड्स यानी कि इन शब्दों का सहारा लेना ही पड़ता है। इनके बिना सीखे तो काम चलेगा नहीं भाई। और इनको डब्ल्यू एच फैमिली क्यों बोला जाता है, ध्यान से देखो। ये जितने भी आप शब्द देख रहे हैं ज्यादातर की शुरुआत डब्ल्यू एच से हो रही है, इसलिए इसको डब्ल्यू एच का परिवार बोला जाता है। समझ आ गया? अब हिंदी से English में सवाल कैसे पूछेंगे, यहां एग्जाम्पल भी देख लो, और फिर हर डब्ल्यू एच शब्द के कई एग्जाम्पल करेंगे। वीडियो पूरी देखोगे तो आज के बाद English में हर किसी से सवाल करना तो आपको आराम से आ जाएगा। कैसे? देखो, क्या का मतलब होता है व्हाट, जैसे व्हाट इज योर नेम, भाई आपका नाम क्या है। फिर है क्यों, यानी कि why, why are you sleeping, भाई तुम सो क्यों रहे हो। फिर है कौन, यानी कि हु, हु आर यू, तुम कौन हो भाई। फिर है कब, उसे हम English में कहते हैं व्हेन, कि व्हेन डू यू स्टडी, तुम पढ़ाई कब करते हो, मुझे तो हमेशा खेलते दिखते हो। कहां, यानी कि where, where are you going, हाँ भाई कहां जा रहा है, यहां रुक अभी बताते हैं। कैसे, how, how is your health, कि तुम्हारी तबीयत कैसी है। फिर है कौन सा, यानी कि विच, तो which is your favourite movie, कि तुम्हारी पसंदीदा फिल्म कौन सी है। फिर है किसका, यानी कि हुज, तो हुज बैग इज दिस, कि ये बस्ता किसका है। किससे, यानी कि हुम, कि whom are you talking to, कि तुम छुप छुप के किससे बातें कर रही हो। फिर लास्ट है कितना, how much, how much money do you need, कि तुम्हें कितने पैसों की जरूरत है। अगर आपको थोड़ा बहुत अच्छा लगा हो ये सब सुनने में कि यार अगर हम ये सब सीख लेंगे तो मजा ही आ जाएगा, तो चलिए शुरू करते हैं। क्या, व्हाट, यही हमारा पहला शब्द है व्हाट, यानी कि क्या। तो आप मेरे साथ साथ करोगे तभी तो प्रैक्टिस होगी ना भाई। आप सोच तो सकते ही हो, फिर मेरे जवाब देखकर आप अपने जवाब मैच कर लो। समय क्या हुआ है, समय क्या हुआ है, तो क्या की English होती है व्हाट, और समय यानी कि टाइम। तो आप क्या कहेंगे, व्हाट टाइम इज इट। तो समय के लिए हम कौन सा सब्जेक्ट लगाते हैं भाई, इट लगाते हैं। तो आज के बाद किसी से भी समय पूछना हो, किसी से भी, व्हाट टाइम इज इट पूछ सकते हो। तुम क्या कर रहे हो, तो क्या की English हम क्या लिखेंगे, व्हाट, और उसके साथ क्या आ जाएगा, व्हाट आर यू डूइंग, यानी कि तुम क्या कर रहे हो। ओके, अब ये क्या बकवास है, किसी को भी कहना हो भाई ये क्या बकवास है मुझे बताओ, आप उसके लिए क्या कहेंगे, बकवास को English में क्या कहते हैं, ध्यान से सोचो, जल्दी से सोचो। तो ये क्या बकवास है, व्हाट नॉनसेंस। नॉनसेंस क्या होती है, बकवास। व्हाट नॉनसेंस इज दिस, कि ये क्या बकवास लगा रखी है भाई। तुम्हारी दिक्कत क्या है, कहते हैं ना भाई तेरी क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है तेरे को बता दे। तो आप क्या कहते हो, व्हाट इज योर, तो दिक्कत क्या होती है, परेशानी, यानी कि आपकी problem. What is your problem. ये क्या बोल रही है, तो हो सकता है कोई राज बता रही हो। व्हाट यानी कि क्या, व्हाट के साथ इज आएगा, और लड़की है तो शी आएगा, और वो कुछ कह रही है तो सेइंग आएगा। कह रहे हैं व्हाट इज शी सेइंग, कि भाई ये क्या बोल रही है, क्या कह रही है तुम्हारे बारे में, क्या मतलब है तुम्हारा। कहते हो ना कई बार, क्या मतलब है तुम्हारा। आप कहना चाहते हो व्हाट डू यू मीन। मीन को ही हम हिंदी में क्या कहते हैं, मतलब। तो अगर पूछना हो क्या मतलब है तुम्हारा, व्हाट डू यू मीन, क्यों, वाई। तो हर किसी के लिए आप पूछना चाहो क्यों वाले सवाल, तो आप कुछ इस तरह से पूछते हो। तुम कुछ कहते क्यों नहीं, तो क्यों की English क्या हो गई, व्हाई डोंट यू। आप ये Spoken English में लिख सकते हो, लेकिन अगर आपको रिटन English में लिखना हो तो आप लिखेंगे व्हाई डू यू नॉट। तो ये जो नॉट है नेगेटिव, ये सब्जेक्ट के बाद में आता है, लेकिन Spoken English में 100% एक्सेप्टेबल है, ये चल जाता है। तो तुम कुछ कहते क्यों नहीं, why don't you say something. तो अगर कुछ कहेंगे उसके लिए हम English में लगाते हैं something. Why don't you say something. तुमने मुझे धोखा क्यों दिया, तो धोखा देने के लिए बड़ा प्यारा शब्द है आज के दिन English में कि तुमने मुझे धोखा क्यों दिया, why did you cheat on me. तो दोस्तों चीट ऑन होता है अगर किसी को धोखा देते हो, तो ये शब्द है चीट ऑन। ओके, डिसीव भी कह सकते हो, why did you deceive me. Deceive का मतलब भी होता है धोखा देना। ये हंस क्यों रहा है, कोई चुटकुला याद आ गया होगा, है ना। तो आप कहते हो ये हंस क्यों रहा है, व्हाई इज ही लाफिंग। तो लाफिंग का मतलब होता है हंसना। रवि गुस्सा क्यों है, भाई पूछो उससे, आपने कुछ कहा होगा ऐसे, है ना। वाई इज रवि, और गुस्से को हम English में क्या कहेंगे, angry, why is Ravi angry. तुमने मुझे फोन क्यों किया, क्या नीयत थी तुम्हारी, क्या इरादा था तुम्हारा, क्या कहना चाहते थे तुम, तो तुमने मुझे फोन क्यों किया, आप कहेंगे व्हाई डिड यू, और फोन करने के लिए हम English में क्या कहते हो, कॉल, तो why did you call me. और तुम लेट क्यों हो, आज फिर से लेट हो गए, है ना, ऑफिस आने में हर कोई लेट हो जाता है, तो आप क्या कहेंगे कि भाई ट्रैफिक इतना था, व्हाई आर यू लेट. तो देरी से आने के लिए हम English में इस्तेमाल करते हैं इस शब्द का जो है लेट। कौन है वहां, कौन यानी कि हमारा हु। तो आप अगर पूछना चाहें भाई वहां कौन है, तो आप क्या कहेंगे, हु इज, और वहां की English क्या होती है, देयर, तो हु इज देयर. दोस्तों मैं इतने आसान तरीके से मैं आप सबको डब्ल्यू एच वर्ड्स करवा रहा हूं, वो भी कंप्लीट एग्जाम्पल के साथ। तो उम्मीद करता हूं अगर मेरी कोशिश आपको पसंद आ रही है तो इस वीडियो को साथ में आते ही एक बार लाइक भी कीजिए, और जितने भी ये सेंटेंसेस जो जो स्टूडेंट मेरे साथ कर रहा है वो कमेंट अगर करेगा तो मुझे सच में तसल्ली होगी कि भाई मेरी मेहनत जो है वो बच्चों के काम आ रही है और आप भी सीख रहे हो। तो साथ साथ कमेंट करते जाओ, वीडियो को तो आप पॉज कर सकते हो, इसको देखकर फिर अपने आंसर्स लिख दो सारे और फिर आप देखो मेरे साथ मैच करके। तो गेट पर कौन है, तो गेट पर कौन है, who is at the gate. तो अगर मैं कहूं दरवाजे पर कौन है तो आप क्या कह सकते हैं, who is at the door. फिर कल कौन बीमार था, तो आप बीमार के लिए क्या कहते हैं कि हु वाज इल यस्टरडे। तो दोस्तों अगर कोई बीमार होता है तो अगले दिन टीचर पूछते हैं ना कि भाई कल कौन बीमार था, हु वाज इल यस्टरडे। कमरे में कौन है, कमरे में क्या पता कौन है, तो आप क्या कहेंगे, who is in the room, कि भाई कमरे में बता दो चुपचाप कौन है, ठीक है। तुम्हारा खास दोस्त कौन है, तो हर किसी का कोई ना कोई खास दोस्त होता है, तो अगर आप पूछना चाहते हो खास दोस्त कौन है तो आप कह सकते हैं who is your best friend, कि तुम्हारा खास दोस्त खास मित्र कौन है। तुम्हें अंग्रेजी कौन पढ़ाता है, अब इसका जवाब satender sir मत लिख देना, ठीक है, आप इसको English में लिखोगे कि तुम्हें English कौन पढ़ाता है, तो आप कहेंगे हु टीचेज यू English. और तुम्हें मैथ्स कौन पढ़ाता है, हु टीचेज यू मैथ्स। तुम्हें संस्कृत कौन पढ़ाता है, हु टीचेज यू संस्कृत। तो यहां आप सब्जेक्ट का नाम लिखेंगे और आज के बाद आप सारे टीचर्स का आसानी से बता सकते हो कि तुम्हें कौन सा सब्जेक्ट कौन पढ़ाता है। कब, व्हेन, तुमने कब बोला था मुझे, when did you tell me, है ना। तो इस तरह के बड़े कॉमन होते हैं डेली यूज में। तुम्हारा जन्मदिन कब है ये पूछना हो तो कैसे पूछोगे अगर आपको डब्ल्यू एच वर्ड नहीं आते तो। इसीलिए कहता हूं अगर जिसने ये सवाल पूछने सीख लिए ना, आधी English उसे आ गई समझो, क्योंकि शुरुआत करने वाला हमेशा वन स्टेप ऊपर होता है। तो तुम्हारा जन्मदिन कब है आप पूछ सकते हैं कि व्हेन इज योर, और जन्मदिन को English में क्या कहते हैं हम, बर्थडे। तो व्हेन इज योर बर्थडे।
तुम घर कब जाओगे? भाई कईयों को तो ये होता है कि भाई ये निकले मेरे घर से, तो आप कहोगे when will you go home, कि तुम घर कब जाओगे। उसकी मौत कब हुई? दोस्तों मौत के लिए डेथ भी बोला जाता है, डाइड भी बोला जाता है, पास अवे भी बोला जाता है, लेकिन एक्सपायर नहीं बोला जाता। मैं मानता हूं कि आज तक बहुत से लोग एक्सपायर एक्सपायर बोलते हैं तो आपको भी आदत पड़ गई, लेकिन अब आपको अच्छे टीचर मिल गए ना जो आपको सही English सिखाते हैं। आज के बाद एक्सपायर मत बोलना। एक्सपायर हमेशा प्रोडक्ट होते हैं, इंसान नहीं होते। इंसान गुजर जाते हैं, इंसान कहीं और जाते हैं, ठीक है, वो वेस्ट डस्टबिन में नहीं चले जाते भाई। तो उसकी मौत कब हुई? When did he pass away. तो पास अवे सबसे अच्छा शब्द है English में बताने का, कोई गुजर जाता है तब, ठीक है। फिर तुमने शादी कब की? चुपके चुपके, हाँ। तो आप क्या पूछोगे कि तुमने शादी कब की? When did you, और शादी होने को English में हम क्या कहते हैं? गेट मैरिड। तो when did you get married, ठीक है। ये क्या बोल रही है ये आप कमेंट में बताएंगे, क्योंकि ये हमारे व्हेन का हिस्सा नहीं है, ये हमारे व्हाट का हिस्सा है। तो कमेंट बताओ, जिसका सही होगा आपको हार्ट मिलेगा उसी टाइम। तुम अंग्रेजी कब सीखोगे? आप तो कह रहे हो सारे कि सर हम आपकी वीडियो देख के सीख ही तो रहे हैं। अच्छी बात है, कमेंट करो जल्दी से, तुम अंग्रेजी कब सीखोगे? When will you, यानी कि फ्यूचर की बात है, और सीखने के लिए English में शब्द होता है लर्न, और फिर सब्जेक्ट का नाम जो कि है English. तो ये बन गया when will you learn English, कि तुम अंग्रेजी कब सीखोगे। आज से ही सीखना शुरू कर दो, अभी से इस चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लो, और उसके साथ साथ कंप्लीट कोर्स करना चाहते हो तो भाई नवरात्रे का ऑफर है, 50% डिस्काउंट आप सबके लिए मैंने आज ही अनाउंस कर दिया है। तो जो कोर्स आपका पहले 1999 का था, अब आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 999 का। जय माता दी। और उड़ान 2.0 कोर्स जो 2 सितंबर से स्टार्ट हुआ था, मंडे टू फ्राइडे रात को 8 बजे क्लासेस होती हैं, और जितनी क्लासेस हो चुकी हैं वो आपको मिल जाएंगी रिकॉर्डेड, आप देख सकते हो, PDF भी मिलेंगे सारी क्लासेस के, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके अलावा 2 महीने की क्लासेस अब भी बाकी हैं, तो देर किस बात की है, आप सिर्फ 999 रुपए में ज्वाइन कर सकते हो। एक साल की वैलिडिटी है। इसमें लिसनिंग, रीडिंग, प्रोनाउंसिएशन और स्पीकिंग क्लास की जूम ऐप पर मेरे साथ आप प्रैक्टिस करोगे। तो ये कंप्लीट Spoken English का कोर्स है, 3 महीने का कोर्स, नवरात्रि स्पेशल ऑफर, उड़ान 2.0 सिर्फ ट्रिपल नाइन में। और अगर आप सेल्फ स्टडी करने वाले स्टूडेंट हो तो कोई बात नहीं, ग्रामर में इंटरेस्ट नहीं है कोई बात नहीं, आप सबके लिए बहुत बड़ी अनाउंसमेंट, मेरी जो एक किताब है 10,000 डेली यूज के English सेंटेंस, जीरो लेवल से हीरो लेवल, आज तक पूरे इंडिया में कोई भी ऐसी किताब नहीं हुई जिसने पूरी English को सेंटेंसेस में बदल के आप तक पहुंचाने का काम किया हो। ये काम किया है आपके अपने सर ने अपने प्रिय स्टूडेंट्स के लिए। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है, मेरी बुक लॉन्च हो चुकी है, Amazon पर आप इसे खरीद सकते हैं, उसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, या आप मुझे कॉल या मैसेज करके इस नंबर पर लिंक मंगवा सकते हो Amazon का। और अगर ये किताब फिलहाल चार सौ रुपए की आपको मिलेगी Amazon और फ्लिपकार्ट पर, अगर आपको किताब नहीं चाहिए, सिर्फ जो कंटेंट है, PDF है, वो अगर आपको चाहिए यानी कि सॉफ्ट कॉपी, तो वो आपको सिर्फ और सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा मेरे एप्लीकेशन English Lovers पर। वो कैसे आपको मिलेगा, आप जल्दी से इस नंबर पर मैसेज कर दीजिएगा, व्हाट्सएप करते ही आप, आपको लिंक पहुंच जाएगा। बस आप लोग प्रैक्टिस स्टार्ट करो। कहां कहां देख रहे हो, यहां देखो भाई, क्योंकि कहां के लिए English में शब्द है वेयर और सेंटेंसेस हैं तुम्हारा घर कहां है। आप सीधा सीधा पूछ सकते हैं कि भाई वेयर इज योर हाउस। दोस्तों होम मत पूछना, होम होता है उनके खुद के लिए, ठीक है, हाउस होता है बाहर वालों के लिए। समझ आया, ये डिफरेंस है। मेरी किताब कहां है, नहीं मिल रही तो कोई लेकर भाग गया होगा, या आप पूछ सकते हैं कि where is my book, where is my book, वह कहां रहती है मुझे क्या पता। तो वहां के लिए आप लिखोगे वेयर और आप फिर लिखते हो वेयर डज she live, यानी वह कहां रहती है। बाथरूम कहां है, तो किसी को जोर से लगी हो, पड़ोसियों के गया हुआ हो या रिश्तेदारों के, उसको पूछना ही पड़ता है कि भाई वेयर इज द वॉशरूम। तो आप जल्दी से पूछ लो और जल्दी से जवाब भी ले लो, वेयर इज द वॉशरूम. हम कहां मिलेंगे, तो एक बार मिलने के बाद आपको लगता है कि दोबारा मिलना ही पड़ेगा, तो आप पूछ सकते हैं वेयर शैल वी मीट। तो अगर आप सोचेंगे सर आपने यहां विल क्यों नहीं लगाया, भाई सब्जेक्ट देख लो, जहां सब्जेक्ट आई और वी होता है वहां विल नहीं आता, वहां आता है आपका शैल। लास्ट है तुम कहां काम करते हो, तो ये बहुत जनरल सवाल है, डे टू डे लाइफ में आपको इनकी जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो तुम कहां काम करते हो, वेयर डू यू वर्क, यानी तुम कहां काम करते हो। कैसे, हाउ, तुमने ये कैसे किया, how did you do it, okay, तो कैसे यानी कि हाउ। तो तुम्हारा दिन कैसा गुजरा, किसी का आपको वीकेंड पूछना हो, दिन पूछना हो, आपको ये बहुत प्यारा सा जो वाक्य है आप अपने मम्मी से, पापा से या अपने पार्टनर से पूछ लिया करो। कोई सारे दिन का थका हारा अगर कोई घर आता है और उससे कोई पूछ ले कि भाई तुम्हारा दिन कैसा गुजरा, आधी थकान वहीं दूर हो जाती है। तो ये सवाल तो आप रट लो कि आपको पूछना ही है कि हाउ वाज योर डे, कि आपका जो दिन था वो कैसा गुजरा। तो यार पूछने से, बांटने से जो तकलीफ है वो कम हो जाती है। तुम्हें कैसे पता है, हाउ Do you know, how do you know, कि भाई तुम्हें कैसे पता, तुम्हारी उम्र कितनी है। हाँ, सच्चाई कोई नहीं बताता, फिर भी आप पूछते हो कि भाई तुम्हारी उम्र कितनी है, how old are you, how old are you. ये कैसे काम करता है? तो कोई मशीन है, अगर किसी को नहीं पता कि कैसे काम करेगी तो आप पूछ सकते हो कि how does it work, how does it work. तुम मुझे कैसे पढ़ाओगे कि मेरे में तो पढ़ने का मन नहीं है, है ना, लेकिन चैनल पर आ गए हो तो पढ़ने का मन है। अब रूटीन बना लो कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो आएगी उसको पूरा देखोगे, नोटबुक बनाओगे और जब तक English को नहीं सीख लोगे मेरा और आपका साथ नहीं छूटना चाहिए, ठीक है। तो तुम मुझे कैसे पढ़ाओगे, how will you teach me, how will you teach me. और लास्ट है मैं कैसे आपकी मदद कर सकता हूं। ये बहुत पोलाइट शब्द आपने हजारों बार सुना होगा कि मैं कैसे आपकी मदद कर सकता हूं, तो आप कहेंगे how may I help you, how may I help you. तो आप बहुत सुनते होंगे इस वर्ड को, और अगर आप भी ये सेंटेंस बोलना स्टार्ट कर देना तो भाई साहब लाइफ में मिठास जो है ना वो अपने आप आ जाएगी। कौन सा, कौन सा था वो लड़का, देखिए कौन सा यानी कि विच, तुम्हारा बैग कौन सा है। तो दोस्तों जब एक से ज्यादा चीजों में हमें चुनाव करना होता है तब हम इस्तेमाल करते हैं विच का। तो तुम्हारा बैग कौन सा है, विच बैग यानी कि कौन सा बैग तुम्हारा है, is yours, which bag is yours. उन्होंने कौन सी कार खरीदी है, which car have they purchase. तो दोस्तों मैंने बॉट क्यों नहीं लगाया, परचेज्ड इसलिए लगाया है, जब भी आप महँगी चीजें खरीदते हो बाय की जगह आप लगाए कीजिए परचेज। तुम्हारा पसंदीदा रंग कौन सा है, which is your favourite colour, कि तुम्हारा पसंदीदा रंग कौन सा है। वह कौन से शहर से है पता होना चाहिए भाई, which city is she from, कि वह कौन से शहर से है। और तुम कौन सी फिल्म देखोगे, which movie will you watch, कि तुम कौन सी मूवी देखोगे। और लास्ट है रवि कौन सी किताब मांग रहा है, which book is Ravi asking for, कि वह कौन सी किताब मांग रहा है। तो मांगने के लिए आप आजकल क्या इस्तेमाल करते हैं, आस्क का। किसका है, किसका फोन था, तो किसका, उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं इस शब्द का हुज। तो ये फोन किसका है, हुज फोन इज दिस, कि ये फोन किसका है। वो घर किसका है, तो आप घर के लिए क्या लिखते हैं, हुज हाउस इज। अब वो कह रहे हैं एक घर है तो आप लगाएँगे दैट, तो हुज हाउस इज दैट। और ये किताबें किसकी हैं, हुज बुक्स आर दीज, तो एक से ज्यादा हैं और आपके पास हैं तो दीज का इस्तेमाल होता है। वे कुर्सियाँ किसकी हैं, इसके लिए आप लिखेंगे हुज चेयर्स आर दोज. तो दोस्तों यहाँ दीज लगाया था क्योंकि ये किताबें आपके पास हैं और वे कुर्सियाँ आपसे दूर हैं, तो उसके लिए आप क्या लिखेंगे, Whose chairs are those. ये किसकी योजना थी बताओ भाई, किसने ये प्लान बनाया था? तो हुज प्लान वाज इट, कि ये योजना किसकी थी, योजना यानी कि प्लान। और आज किसकी बारी है? आज तो मेरी बारी है। आप इसके लिए लिखेंगे whose turn is it today. तो आज किसकी बारी है? Whose turn is it today. जहां एक से ज्यादा लोग इन्वॉल्व होते हैं और वहां कौन पूछना होता है, तो वहां किससे या किसके साथ, उसके लिए आप English में शब्द यूज करते हैं हुम का, कि तुमने कल किसको देखा, whom did you see yesterday, कि तुमने कल किसको देखा था, whom did you see yesterday. तुमने किताब किसको दी थी, whom did you give book to. तो किसी को अगर आप कोई चीज देते हो तो लास्ट में आप टू जरूर लगाओगे। तुम किसके साथ रहते हो, हाँ बताओ, whom do you live with। अगर आप किसी को कुछ दे रहे हो तो टू लगता है, किसी के साथ अगर कोई शेयर कर रहे हो चीज तो आप हमेशा विद लगाओगे। तुम किससे मिले थे, whom did you meet, यानी कि तुम किससे मिले थे। और तुमने किसको पार्टी में बुलाया था, उसने सब कबाड़ा कर दिया। Whom did you invite to the party, कि तुमने पार्टी में किसको बुलाया था बता तो दो। कितना, दोस्तों जब क्वांटिटी की बात आती है तो अगर आप उन्हें गिन सकते हो तो आप लगाओ हाउ मैनी, यानी कि ये हमारा होता है काउंटेबल, जिसकी गिनती हो सके। अगर आप ना गिन पाओ, जैसे पानी है, चीनी है, प्यार है, समय है, उसको आप गिन नहीं सकते, तो उसके लिए आप क्या लगाते हो, हाउ मच, कितना के लिए, ठीक है। तो ये दोनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखने वाली बात है। तो एग्जाम्पल करेंगे तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तुम्हारे कितने दोस्त हैं, तो क्या आप दोस्तों को गिन सकते हो, how many friends do you have. तो डेफिनेटली लोगों को हमेशा गिना जा सकता है, एक दो तीन करके, तो हम लगाएंगे हाउ मैनी। तुम्हारे पास कितना समय है, तो क्या आप समय को गिन सकते हो कि एक समय, दो समय, पांच समय? मेरे हिसाब से तो नहीं गिना जाता। तो आप यहां क्या लिखोगे, how much time do you have, कि how much time do you have. अब तुम्हें कितनी चीनी चाहिए, दोस्तों चीनी को तोला जाता है, उसे गिना नहीं जा सकता कि दो चीनी दे दो, पांच चीनी दे दो। तो जहां ऐसा कुछ भी सामान आ जाए आप हमेशा कितने के लिए हाउ मच लगाओगे। तो इसका जवाब बनेगा how much sugar do you want. तो जब भी कोई घर पे आता है तो चीनी कितनी मीठी रखनी है, कॉफी कितनी मीठी रखनी है, उसके लिए आप पूछते हो कि भाई चीनी कितनी डालें। तो आपका सवाल क्या होगा, how much sugar do you want in your tea और इन योर कॉफी। नेक्स्ट है, ये मुझे कितने का पड़ेगा। कोई सामान खरीद रहे हो दुकानदार से तो पूछो तो गए ना कि भाई कितना प्राइस है इसका, ये मुझे कितने का पड़ेगा। How much will it cost me. तो यहां पे हाउ मच क्यों आया है? या तो कोई जवाब देगा कि सर थोड़े का पड़ेगा, या कहेगा ज्यादा कीमत का है या कम कीमत का है। तो रुपीस में कोई कभी बात नहीं करता, सबसे पहले आपको उसकी कीमत कम या ज्यादा से ही बताई जाती है कि आपको ज्यादा की चपत लगेगी या कम की चपत लगेगी। तो नेक्स्ट टाइम से जब भी किसी से मोल भाव करो पहले ये जरूर पूछ लो कि how much will it cost me. अंग्रेजी में बोल दिया तो सौ दो सौ रुपए तो वैसे ही कम कर देगा। नेक्स्ट है तुम्हारे पास कितनी घड़ियां हैं, तो इसका जवाब होगा how many watches do you have. तो हाउ मेनी क्यों आया? क्योंकि घड़ियों को तो ऑब्वियसली आप गिन सकते हो, ठीक है। मुझे कितना पानी पीना चाहिए, पानी को गिन सकते हो? दो पानी, पांच पानी नहीं ना, सिर्फ दो ग्लास पानी, वो बात अलग है, लेकिन यहां सिर्फ पानी की बात हो रही है तो कितने के लिए क्या लगाओगे, हाउ मच या हाउ मेनी? कमेंट कर रहे हो ना साथ साथ, नोटबुक बना रखी है ना, बहुत अच्छी बात है। इसका जवाब होगा how much water should I have. तो दोस्तों हैव मैंने लगा दिया ड्रिंक या ईट की जगह, आजकल आप हैव का इस्तेमाल आसानी से कर सकते हैं। और how much water should I have या शुड आई टेक, क्योंकि पानी को आप लेते हो तो उसके लिए आप टेक भी लिख सकते हो। तो उम्मीद करता हूं कि आज के बाद आप लोगों को डब्ल्यू एच फैमिली से डर नहीं लगेगा, आपको सवाल पूछने में सबसे ज्यादा मजा आएगा। और इससे ज्यादा अगर आपको समझना है, बिल्कुल डिटेल में जाना है, आपको लगता है कि एक ही कोर्स दे दो सर उसी में सब कुछ आ जाए, चाहे वो लिसनिंग हो, स्पीकिंग हो, रीडिंग हो या राइटिंग हो, तो ये उड़ान 2.0 कोर्स का जल्दी से नवरात्रों में फायदा उठा लीजिए। स्पेशल ऑफर है सिर्फ ट्रिपल नाइन में फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय माता की।